आज का जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो design and analysis of algorithm के रिलेटेड है, जो कि ज़ीरो वन Knapsack Problem का टॉपिक है। ये एक डायनामिक प्रोग्रामिंग की एक टेक्निक होती है। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये ज़ीरो वन नैपसैक होता क्या है। अब ज़ीरो वन नैपसैक हमारे पास डायनामिक प्रोग्रामिंग की एक टेक्निक है, जैसे हमारे पास मैट्रिक्स चेन मल्टीप्लिकेशन भी एक डायनामिक प्रोग्रामिंग की टेक्निक थी, लेकिन वो हम इसमें यूज़ नहीं कर सकते और ये हम उसमें यूज़ नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि वो होता था मैट्रिसेस के लिए और ये होता है real life real world problems के लिए। तो ये बेसिकली हमें प्रॉब्लम सॉल्व करने में मदद करता है in most optimal way possible. याद है कि डायनामिक प्रोग्रामिंग का हमारे पास एक ही रूल है कि हमने प्रॉब्लम्स को मोस्ट ऑप्टिमल वे में सॉल्व करना होता है। अब नैपसैक में जो सैक है उसका मतलब होता है बैग, लगेज या बॉक्स। अब बैग, लगेज या बॉक्स होता है उसकी कैपेसिटी होती है, लिमिट होती है। आप बैग में हज़ार बुक्स नहीं डाल सकते, चार से पाँच बुक्स डाल सकते हैं, लिमिट होती है हर चीज़ की। तो बेसिकली इसकी सर्टन लिमिट होती है और जो कैपेसिटी होती है हम उससे एक्सीड नहीं कर सकते और हम उसे खाली छोड़ सकते हैं लेकिन हम उसे एक्सीड नहीं कर सकते। और ग्रीडी मेथड में हम ये करते थे कि हम चीज़ को पार्शली भी डाल देते थे। फ़र्ज़ करें आपके पास एक बैग है और आपके पास उसके उसमें तीन बुक्स आ सकती हैं, लेकिन आपका जो बैग है उसमें सिर्फ चौथी बुक भी आपको चाहिए, लेकिन आप चौथी बुक उसे नहीं डाल सकते जब आप ज़ीरो वन नैपसैक की बात करते हैं। लेकिन जब हम बात करने लग पड़ते हैं ग्रीडी मेथड की, उसमें आप क्या करते हैं, आपके बैग में थोड़ी सी, बहुत थोड़ी सी जगह है, आधी बुक की जगह है, तो आप क्या करते हैं बुक को दो टुकड़ों में कर लेते हैं और आधी बुक डाल लेते हैं। ये ग्रीडी मेथड में, लेकिन ये रियल लाइफ में इंप्लीमेंटेशन इतनी नहीं होती और ये हमारे पास की ऑप्टिमल वे नहीं है। अब ज़ीरो वन नैपसैक में जो ज़ीरो और वन है वो रिप्रेजेंट करता है एबसेंट और प्रेजेंट को। अब हम बाइनरी में भी देखते थे कि ज़ीरो का मतलब होता है ऑफ और वन का मतलब होता है ऑन। इसमें भी यही कंसेप्ट है, जो ज़ीरो है वो एबसेंट को रिप्रेजेंट करेगा यानी आइटम नहीं है, और वन रिप्रेजेंट करेगा कि आइटम है। इसमें कोई आधा या पार्शियल का चक्कर नहीं, या तो आइटम बैग के अंदर होगा या नहीं होगा। इसमें हम ब्रूट फोर्स अप्रोच यूज़ करेंगे। ब्रूट फोर्स अप्रोच का मतलब है ऑल पॉसिबिलिटीज़ हम डिस्कस करेंगे, कोई पॉसिबिलिटी छोड़ेंगे नहीं। अब सबसे पहले हम इसकी रिप्रेजेंटेशन देखते हैं। इमेजिन करें आपके पास एक बॉक्स है जिसकी कैपेसिटी टेन किलोग्राम है, यानी इस बॉक्स में दस किलोग्राम तक चीज़ें आ सकती हैं, उससे ज़्यादा नहीं। और आपके पास कुछ फ्रूट्स हैं जैसे कि बनाना, एप्पल, ग्रेप्स और ऑरेंज, और इन सब का एक एक स्पेसिफिक वेट है, कुछ का ज़्यादा है कुछ का कम है। अब जनरली अगर आप देखेंगे तो हम सारे आइटम्स को नहीं डाल सकते क्योंकि वो सबकी जब हम ऐड करेंगे तो ट्वेल्व किलोग्राम और वो इसके एक्सीड कर जाएगा इसकी कैपेसिटी से। हम ऐसा कर सकते हैं कि बनाना डाल दें, एप्पल डाल दें, ग्रेप्स डाल दें, लेकिन फिर ऑरेंज नहीं आ सकता। या हम ऐसा कर सकते हैं ऑरेंज डाल दें, एप्पल डाल दें, ग्रेप्स डाल दें, फिर बनाना नहीं आ सकता। यानी कि बहुत से पॉसिबल वेज बन रहे हैं हमारे पास, बहुत सी पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं। तो उसके लिए हम एक टेबल डिज़ाइन करेंगे, उस टेबल में हम all number of possibilities discuss करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि डायनामिक प्रोग्राम में हम कोई चीज़ छोड़ते नहीं है, हर पॉसिबिलिटी हमने डिस्कस करनी होती है और हर पॉसिबिलिटी से गुजरना होता है एक दफ़ा। अब सबसे पहले यहाँ पर हमने एक टेबल बना ली जिसमें बनाना, एप्पल, ग्रेप्स और ऑरेंज। अब इन सबको ये तो आपको याद होगा कि टेबल को कैसे फिल करना होता है, zero one zero one zero one zero zero one one, ये हमारे जो बाइनरी में हम फिल करते थे वैसे ही करना है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ डॉट्स लगे हुए हैं। अब इन डॉट्स का मतलब है कि चार आइटम्स थे, चार आइटम्स का मतलब है two raise to power four का टेबल बनेगा। Two raise to power four हमारे पास होता है सिक्सटीन, लेकिन हमने यहाँ पर सिर्फ एट का बनाया और आगे डॉट लगा लिया कि आगे भी ऐसा चलेगा। ये सिर्फ एक्सप्लेनेशन के लिए, अभी आगे उसको फर्दर डिस्कस करेंगे।
सबसे पहले zero plus zero plus zero plus zero, यानी कि कोई भी आइटम बैग में नहीं है। याद रखें ज़ीरो वन knapsack में ज़ीरो का मतलब है आइटम नहीं गया अंदर, कोई भी आइटम बैग के अंदर नहीं गया, इसका मतलब है कि नन, बैग खाली है। ज़ीरो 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 वन, एक आइटम गया है। अब वो कौन सा आइटम है? ऑरेंज। ऑरेंज का हमारे पास वेट क्या था? फोर किलोग्राम। तो फोर किलोग्राम बैग में गया है और फोर किलोग्राम क्या बैग की कैपेसिटी है? जी, बैग की कैपेसिटी टेन किलोग्राम थी, यानी कि ये आ सकता है। उसके बाद ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, यानी कि ग्रेप्स आ रहा है और ग्रेप्स की कैपेसिटी क्या थी? थ्री किलोग्राम, यानी कि ओवरऑल कैपेसिटी बन गई तीन, ये भी बैग में आ सकता है। हम आगे चलते हैं ज़ीरो ज़ीरो वन वन। अब ऑरेंज, ऑरेंजेस भी हमने डालने हैं और ग्रेप्स भी हमने बॉक्स में डालने हैं। ऑरेंजेस भी डालने हैं, ग्रेप्स भी डालने हैं, दोनों का कैलकुलेट करेंगे, दोनों का वेट कैलकुलेट करेंगे सेवन किलोग्राम। सेवन किलोग्राम हमारी कैपेसिटी के अंदर अंदर है, हमारी कैपेसिटी थी टेन किलोग्राम, उसके अंदर आ सकता है तो हम इसे डाल सकते हैं। इस तरह जब आप फर्दर कैलकुलेट करते जाएंगे तो आपके पास आता जाएगा। अब इस, इसमें अभी लास्ट पे देखेंगे तो वन वन वन, यानी कि जब हम एप्पल, ग्रेप्स और ऑरेंज डालेंगे तो हमारे पास नाइन किलोग्राम आ रहा है, यानी कि मोस्ट हम यूज़ कर, मोस्ट बैग फिल हो रहा है, हम ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये बेस्ट हमारे लिए फ़िलहाल के लिए ये बेस्ट केस है। अब फ़र्ज़ करें कि एग्जांपल है जिसमें आपको सर्टेन आइटम्स दिए हुए हैं, जैसे कि हमारे क्विज़ में भी आया था item one, item two, item three, तीन आइटम दिए हुए हैं। अब पहले हमारे पास चार आइटम्स हैं जो फ्रूट्स थे, वेजिटेबल्स थे, कुछ भी हो सकता है। हमारे पास चार आइटम है और इसका वेट और प्रॉफिट दिया हुआ है हमारे पास, वेट किलोग्राम में और प्रॉफिट रुपीज़ में। अब उन्होंने कहा कि कैपेसिटी भाई आपकी ट्वेल्व किलोग्राम है और उन्होंने कहा ऑप्टिमल सोल्यूशन फाइंड करो knapsack को यूज़ करते हुए। अब हमें पता है कि हम ग्रीडी मेथड को यूज़ नहीं कर सकते। वो क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि प्रॉफिट बाय वेट उसमें यूज़ होता है। अब प्रॉफिट बाय वेट इसमें करें तो डेसिमल आ गया, इसमें करें तो सादा आ गया, इसमें करें डेसिमल आ गया, तो वो ज़रा ऑप्टिमाइज सोल्यूशन नहीं है और उसमें हम सिर्फ एक ही पॉसिबल वे ढूंढ सकते हैं, मल्टीपल पॉसिबल वे नहीं ढूंढ सकते। तो हम ब्रूट फोर्स यूज़ करेंगे, ज़ीरो वन knapsack यूज़ करेंगे। अब हमें पता है कि पिछली दफ़ा हमने two raise to power four का टेबल बनाया था, अब हम two raise to power three का टेबल बनाएंगे। वो क्यों? क्योंकि फॉर्मूला होता है कि जितने आइटम्स है उतने की रेज टू पावर का हमने टेबल बनाना है। तो हमारे पास two raise to power three यानी कि एट पॉसिबिलिटीज़ बनेंगी। तो हमने item one, item two, item three और उसके आगे उसी तरह बाइनरी का टेबल बना लिया जैसे हम यूजली बनाते होते हैं। अब पहले तो यूजली एज यूजुअल हमारे पास नो प्रॉफिट होगा क्योंकि कोई आइटम अंदर है ही नहीं, ज़ीरो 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 है, यानी कि नो आइटम इंसर्टेड। इसमें आइटम थ्री इंसर्ट किया गया है तो हमारे पास प्रॉफिट ट्वेंटी रुपीज़ आ गया। इसमें आइटम टू इंसर्ट किया गया है सिर्फ, तो हमारे पास प्रॉफिट फिफ्टी रुपीज़ आ गया। आगे आप देखते जाएंगे, जैसे जैसे हम करते जाएंगे तो आपके पास वैल्यूज़ आती जाएंगी। इनिशियली तो आपको एटी रुपीज़ सबसे ज़्यादा प्रॉफिट नज़र आएगा, लेकिन अगर हम इसका वेट देखें तो four plus two plus eight fourteen kilogram है, जो कि हमारे ट्वेल्व किलोग्राम की वेट से एक्सीड कर गया, इसलिए इसे हम यूज़ नहीं कर सकते, हालांकि हमारे पास बेस्ट आउटकम दे रहा है। उसके फिर हम इसके क्लोजेस्ट जाते हैं, इसके सबसे कम और क्लोजेस्ट कौन सा है? क्लोजेस्ट इसके है सेवेंटी। और क्या सेवेंटी हमारे वेट को सेटिस्फाई करता है? जी, हमारे सेवेंटी हमारे वेट को सेटिस्फाई कर रहा है, तो हम कह देंगे कि भाई seventy is the optimal solution. अब सेवेंटी का ऑप्टिमल सोल्यूशन है हमारे पास। अब इसके हम रिकर्सिव रिलेशन देखते हैं, इसके हम टाइम कम्प्लेक्सिटी इसमें डिस्कस करेंगे और डिस्कस करेंगे कि वर्क कैसे करता है।
सपोज करें आपके पास तीन एलिमेंट्स हैं तो आपके पास टेबल कुछ यूँ बनेगा जैसे कि हमारे पास पिछले एग्जाम्पल में बना। लेकिन सपोज करें आपके पास एन एलिमेंट्स आ गए हैं, क्योंकि यूजली आपके पास हमेशा तीन तो नहीं आएंगे ना, क्या पता कभी दो आ जाए, कभी पाँच आ जाए, कभी हज़ार आ जाए। तो उसमें आपके पास one two three four so on N तक बनेगा, ठीक है। और वन के आने के चांसेस क्या हैं? वन के आने के दो ही चांसेस हैं, या तो वन आएगा या तो वन नहीं आएगा, या तो टू आएगा या तो टू नहीं आएगा, या तो थ्री आएगा या तो थ्री नहीं आएगा। तो दो दो पॉसिबिलिटीज़ बनती जाएंगी सबकी। तो इसको देखते हुए हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि यार two raised power N possibilities हर दफ़ा बनेंगी। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि आपके पास जो कम्प्लेक्सिटी है वो big O of two raised power N बनेगी, सिंपली अगर देखा जाए तो। सपोज कि आपके पास जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, नंबर ऑफ आइटम्स हैं, नंबर ऑफ फ्रूट्स हैं, वो एन है, और उनका वेट है, उनका जो टोटल वेट आपके पास नैपसैक का है वो है एम। अब हम ये कहते थे कि यार कुछ भी एलिमेंट है, फर्स्ट एलिमेंट है, सेकंड एलिमेंट है, एंथ एलिमेंट है, उसका प्रॉफिट हम पी एन से डिनोट करते हैं और उसका वेट हम डब्ल्यू एन से डिनोट करते हैं। After inserting first element, first element nth element हम इंसर्ट करेंगे तो क्या होगा? एन माइनस वन, आपने एक एलिमेंट इंसर्ट कर दिया, आपकी लिस्ट में से एक एलिमेंट खत्म हो गया, एन माइनस वन हो गया, वन एलिमेंट is used. उसके बाद एम आपके पास क्या है? टोटल वेट ऑफ नैपसैक, और डब्ल्यू एन क्या है आपके पास? वेट ऑफ एलिमेंट यूज्ड, यानी कि आपने एक एलिमेंट नैपसैक में डाल दिया, अब क्या हुआ, आपके टोटल वेट में से वैल्यू कम होगी। अब फर्ज करें आपके पास ट्वेल्व किलोग्राम वेट था, आपने दस किलोग्राम की कोई चीज़ अंदर डाल दी है, तो आपके पास अब कितना रह गया? दो किलोग्राम रह गया ना, बढ़ेगा तो नहीं ना, कम ही होगा ना, तो ये कम हो गया। और ज़ाहिर सी बात है आपके बैग में एक चीज़ आ गई, आपके बैग में कुछ ए, जो भी दस किलोग्राम की चीज़ है उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू होगी, कुछ ना कुछ उसका प्रॉफिट आपको होगा, तो वो आपके पास प्रॉफिट की सूरत में आ जाएगा। हमारे पास केस कब है? ये इसके ये केस है जब आप एलिमेंट को इंसर्ट करेंगे, यानी एलिमेंट इंसर्ट होगा, यानी कि वन, जब हम वन नैपसैक में जीरो वन में वन की बात करेंगे। अब इमेजिन करिए आपने एंथ एलिमेंट को नहीं डाला अंदर, कोई भी एलिमेंट है, फर्ज करें आपने एप्पल को डाल दिया, लेकिन बनाना है आपने नहीं डाला बनाना, तो उसमें आपके पास क्या होगा, एलिमेंट अब आपने यूज़ नहीं किया तो वो एलिमेंट तो ऑटोमेटिकली इक्वेशन से ख़त्म हो गया, उसको ज़रूरत ही नहीं, माइनस कर दो, उसको निकाल दो, उसकी ज़रूरत ही नहीं है हमें। लेकिन अब आपकी वेट में से कुछ माइनस नहीं होगा, क्यों? क्योंकि आपका नैपसैक में कोई वेट का इजाफा नहीं हुआ, ना ही कमी हुई है, क्योंकि आपने वो एलिमेंट डाला ही नहीं, तो ना वेट कम होगा ना वेट ज़्यादा होगा, और प्रॉफिट भी आपको कोई नहीं होगा। तो आपके पास दो इक्वेशंस बन गई हैं, ये और ये, ये आपकी रिकर्सिव इक्वेशन है, इसको हम आगे सॉल्व करेंगे। लेकिन इसके अलावा भी दो केसेस बन सकते हैं। अगर आप सोचें तो अगर ऐसा हो कि जो आपका एलिमेंट है, इंडिविजुअल एलिमेंट है, क्या आपका आपका एक ही एलिमेंट है, कोई आपके कैपेसिटी है, आपके पास बैग की कैपेसिटी है टेन, आपके पास कोई ऐसा एलिमेंट आता है जिसकी कैपेसिटी है फिफ्टी, अब ना वो एलिमेंट खुद जा सकता है अंदर, ना वो किसी की कम्बिनेशन के साथ तो बिल्कुल भी नहीं जा सकता, वो तो वेट बढ़ जाएगा। तो उस सिचुएशन में आप क्या करेंगे, एलिमेंट को तो आप टोटली इग्नोर कर दिया, रिमूव इमीडिएटली, उसको हमने सोचना भी नहीं है उस एलिमेंट के बारे में, ना उसका किसी के साथ कम्बिनेशन बनना है, जहाँ भी वो एलिमेंट आ गया ऑटोमेटिकली वो सारा का सारा पेयर ही डिलीट हो गया, वो आ ही नहीं सकता, और वेट अफेक्ट ही नहीं होगा। ज़ाहिर सी बात है उस एलिमेंट को ही हमने रिमूव कर दिया तो वो एलिमेंट वेट को कैसे अफेक्ट करेगा, कर ही नहीं सकता वो इफेक्ट। इसके अलावा एक और केस बनता है हमारे पास, टर्मिनेशन कंडीशन, क्या आपका कोई एलिमेंट है ही नहीं, बैग है आपके पास, कोई एलिमेंट ही नहीं है, या एलिमेंट्स हैं, बैग की कैपेसिटी ज़ीरो है, बैग में कुछ और आ ही नहीं सकता, तो आप सिंपली लिख देंगे ज़ीरो। इसका मतलब नथिंग कैन हैपन या नथिंग will happen, कुछ हो ही नहीं सकता, कुछ पॉसिबिलिटी ही नहीं है। अब इसको हम ज़रा ट्री की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। सपोज करें कि आपके पास एक नैपसैक फंक्शन है जिसमें आपके पास नंबर ऑफ एलिमेंट्स एन है और आपके पास कैपेसिटी जो है वो फोर एम फोर है, जिसे हम एम से रिप्रेजेंट करते हैं। हम एक रिकरेंस ट्री बनाते हैं। इनिशियली तो आपके पास zero one knapsack four four हो जाएगा, ये के एस नैपसैक को रिप्रेजेंट करता है। अब इसकी दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। आपको याद होगा हमारे पास दो रिकर्सिव इक्वेशन बनी थी, एक में था कि जब इंसर्ट होगा और एक में था जब इंसर्ट नहीं होगा। जब इंसर्ट होगा तो हमारे पास फॉर्मूला था N minus one, four minus one क्या आ गया थ्री, और हमारे पास क्या था M minus weight, M minus weight यानी कि एम माइनस वेट, वेट क्या है वन, तो फोर, एक निकाल दिया ना एलिमेंट हमने तो एक ही आ गया। और हमारे पास दूसरा फार्मूला क्या था, दूसरा फार्मूला था एन माइनस वन यानी कि फोर माइनस वन, लेकिन एम वैसे का वैसे रहना था, एम फोर का फोर ही रहना था। क्यों रहना था? क्योंकि एलिमेंट हमने इंसर्ट नहीं किया, एलिमेंट हमने साइड पे रख दिया। इसी तरह आप चलते जाएंगे तो आपके पास फर्दर फर्दर बनते जाएंगे और ये चलता जाएगा चलता जाएगा जब तक कि आपके पास जीरो जीरो ना रह जाता। अब हम सिंपली अगर देखें तो इसकी थी दो पॉसिबिलिटीज़, इसकी थी, फिर इनकी आगे दो दो पॉसिबिलिटीज़ थी। तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ टू रेस्ट पावर जीरो की पॉसिबिलिटी थी, यानी कि टू रेस्ट पावर जीरो क्या होता है वन, एक था सर, ये देखें एक है। उसके बाद two raised power one, two raised power one possibilities थी, एक ये और एक ये, दो पॉसिबिलिटीज। इसके बाद टू रेस्ट पावर टू यानी कि फोर, वन टू थ्री फोर, इस तरह चलता जाएगा। तो ये देखें two raised power zero, two raised power one, two raised power two. क्या हम ये कह सकते हैं सिंपली देखने के बाद कि इसकी time complexity two raised power N on average है और two raised power N plus one for precise. Precise कैसे? क्योंकि हम टू रेस्ट पावर जीरो से शुरू कर रहे हैं, हम टू रेस्ट पावर वन से नहीं शुरू कर रहे, तो एक एक्स्ट्रा ऐड होगा। लेकिन ये थी हमारे पास सिंपल एनालिसिस। हम करें, हम कर रहे हैं डायनामिक प्रोग्रामिंग। तो डायनामिक प्रोग्रामिंग में हमारे पास क्या होगा, हम जो again and again problems repeat हो रही हैं हम उनको इग्नोर कर देंगे या उनको स्टोर कर लेंगे। अब देखें zero one knapsack two three, zero one knapsack two three, अब ये जो दो हैं ये बार बार रिपीट होंगी और इनकी जो फर्दर टाइप्स बनेंगी वो भी सेम ही होंगी, जाहिर सी बात है। इसकी जो फर्दर दो टाइप्स बनेंगी वो सेम होंगी, इसकी जो फर्दर दो बनेंगी वो सेम होंगी, उनकी फर्दर जो बनेगी वो भी सेम होंगी। तो ये तो चलता जाएगा चलता जाएगा। तो ये तो डायनामिक प्रोग्रामिंग में तो हमने करना ही होता है कि ऑप्टिमाइज सोल्यूशन, कम से कम टाइम में सोल्यूशन करना होता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो इस तरह की वैल्यूज होंगी उनको हम एक कंसीडर करेंगे, उन्हें हम स्टोर कर लेंगे। आप पीछे देख सकते हैं कि सम फंक्शन रिपीट हो रहे थे जैसे मैंने अभी दिखाया। तो ओरिजिनली कम्प्लेक्सिटी तो हमारे पास टू रेस्ट पावर एन है, लेकिन हम इसे रिड्यूस कर सकते हैं। अब रिडक्शन कैसे हो सकती है ये डिपेंड करता है कि कितने यूनिक हैं और कितने रिपीट हो रहे हैं। जैसे कि हमारे पास पिछली दफ़ा दो रिपीट हो रही थी, तो हमने देखना था कि कितने रिपीट हो रहे हैं कितने रिड्यूस। और अब रिपीट कैसे फाइंड करेंगे, वो हम फाइंड कर सकते हैं एम और एन की बेस पे। एम और एन की बेस पे क्यों, याद होगा आपने पिछले देखा कि नैपसैक फोर फोर था हमारे पास। फोर फोर का क्या मतलब है, एलिमेंट्स भी फोर, वेट भी फोर। उसकी बेस पे हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि भाई कितने के रिपीट होंगे कितने के यूनिक होंगे। एम मल्टीप्लाई बाय एन से हमें पता लगेगा कितने यूनिक हैं। तो अगर हम इसे फॉर्मूले को अप्लाई करें फोर मल्टीप्लाई बाय फोर तो हमारे पास सिक्सटीन आ जाता है। तो हम कह सकते हैं कि भाई सिक्सटीन एलिमेंट्स उस सारे में से यूनिक होंगे, जो बकिया बच गए जो कि थर्टी टू टोटल बने थे उनमें से थर्टी टू में से जो सिक्सटीन निकालो, बकिया जो बचे वो रिपीटेटिव हैं, उनको सिर्फ एक दफ़ा काउंट किया जाए और बाकी स्टोर कर लिया जाए। तो कितनी देखें स्पेस बचेगी।
तो हम कह सकते हैं कि टाइम कम्प्लेक्सिटी हमारे पास एम मल्टीप्लाई बाय एन है। और अगर आपसे कोई पूछ ले कि साइज़ ऑफ टेबल क्या है भाई, साइज़ ऑफ टेबल यानी कि टेबल कितने आगे तक जाएगा, तो वो N plus one multiply by M plus one बनेगा। Thank you.